Hello everyone, welcome to Adda247 school. मैं गौरव राव, आपका मैथमेटिक्स मेंटर, आप सब लोगों का स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, इंटीग्रल चैप्टर के हम बिल्कुल फाइनल पड़ाव पर आ पहुंचे हैं। केवल एक सीढ़ी चढ़ना बाकी है हमारा इंटीग्रल चैप्टर में, और बच्चों वो है हमारी NCERT की miscellaneous exercise. NCERT की miscellaneous exercise में ढेर सारे क्वेश्चंस हैं, तो हमने उसको कर लिया दो पार्ट में डिवाइड, पार्ट वन एंड पार्ट टू। आज हम इस वीडियो में NCERT की miscellaneous exercise का पार्ट वन कवर करने वाले हैं और एक और वीडियो में हम पार्ट टू कवर करेंगे। ढेर सारे क्वेश्चंस हैं, सारे कंसेप्ट्स यूज हो जाएंगे, तो आप बड़े ध्यान से देखते रहिए। बहुत सारे सब्स्टिट्यूशंस हैं, बहुत सारा कुछ हमें करना है, तो आइए शुरू करते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चों। फर्स्ट क्वेश्चन अगर आप लोग देखोगे तो फर्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा one upon one upon x minus x cube. तो बच्चों मैं इसको क्या लिख सकता हूं, वन अपॉन एक्स कॉमन ले लो, वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। वन माइनस एक्स स्क्वायर देखते ही a minus b into a plus b, तो इसको फिर से सिंप्लीफाई करते हैं, one upon x into one minus x into one plus x. ये देखते ही मेरे मन में आ गया है partial fraction, one minus x into one plus x. यहां से क्या हो जाएगा, a upon x plus b upon one minus x plus c upon one plus x. यहां से हम इसको सोल्व करेंगे, ए बी और सी की वैल्यू निकाल लेंगे, ए बी और सी की जैसे ही वैल्यू निकाल लेंगे, पुट करेंगे, हमारा सिंपल इंटीग्रेशन बन जाएगा, सिंपल इंटीग्रल बन जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा। तो इतना काम अब आप लोगों को करना है। मैंने ढेर सारे कंसेप्ट सिखा दिए, ढेर सारे क्वेश्चन करा दिए हैं, अब ये छोटे-छोटे काम आपको भी करने हैं, तभी तो इंटीग्रेशन होगा मजबूत, तभी तो बनोगे मैथलीट्स। चलो next, one upon under root x plus a plus under root x plus b. इस प्रकार का क्वेश्चन देखते ही one upon under root something plus under root something होता है, मेरे मन में ख्याल आ जाता है बच्चों रैशनलाइजेशन का। रैशनलाइजेशन में मैं क्या करता हूं, मल्टीप्लाई और डिवाइड करता हूं साइन चेंज करके, तो under root x plus a minus under root x plus b upon under root x plus a minus under root x plus b, ठीक है। ऊपर तो सिंपली, ऊपर तो सिंपली क्या रहा, x plus a minus under root x plus b upon a plus b a minus b, a, a square minus b square, तो ए स्क्वायर क्या तो x plus a minus b square क्या तो एक्स प्लस बी।
ठीक है बच्चों, तो ये नीचे को सिंप्लीफाई किया तो x से x चला जाएगा, a minus b, one upon a minus b, और अब इसका इंटीग्रल करना है under root x plus a minus under root x plus b d x. और ये आप लोग जानते ही हैं, ये आप लोग बेटा जानते ही हैं क्या, ये पावर हाफ है तो power three by two upon three by two minus power three by two upon three by two, ये हो जाएगा सिंपल, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर? तो बच्चों बात है सिंप्लीफिकेशन की, बार बार तुम्हें यही सिखा रहा हूं, इंटीग्रेशन में गेम है बेटा सिंप्लीफिकेशन का, इंटीग्रेशन में गेम है आपका सिंप्लीफिकेशन का, और ये सारी लड़ाई सिंप्लीफिकेशन की है, ये सारी लड़ाई सिंप्लीफिकेशन की है। सिंप्लीफाई करते चलो, आपका आंसर आते चला जाएगा। इसके बाद करने में किसी भी बच्चे को कोई चैलेंज नहीं आएगा। ठीक है, सिंपल पावर हाफ है, power three by two upon three by two, power three by two upon three by two. Clear? आगे चलें, आइए आगे चलते हैं। Third question, one upon x under root a x minus x square. इसको ध्यान से देखना, इसमें मैं सब्स्टिट्यूट करूंगा बेटा x को a by t, x को सब्स्टिट्यूट करूंगा a by t, x को a by t substitute करूंगा तो dx हो जाएगा minus a by t square d t, minus a by t square d t, minus a by t square d t होगा। अब इसको यहां सब्स्टिट्यूट करना शुरू करो, वन अपॉन एक्स की जगह बेटा a by t under root a, x की जगह बेटा फिर से ए बाई टी, तो मतलब a square by t minus a by t का whole square, a square by t square, और डी टी डी एक्स की जगह minus a by t square d t. ठीक है बेटा, इतना किया। अब इसको सिंप्लीफाई करने के लिए, अब इसको सिंप्लीफाई करने के लिए माइनस को बाहर लिख लेता हूं, ए बाई टी स्क्वायर, देखो ए बाई टी स्क्वायर तो ये रहा, और ये ए बाई टी है बेटा, ये यहां से ये ए बाई टी लिया, अब इसको मैं लिखूं अगर ए और टी ऊपर चला जाएगा, simple into one upon under root, under root में से ए स्क्वायर कॉमन ले लो, अंडर रूट में से ए स्क्वायर कॉमन ले लो, क्या आएगा one upon t minus one upon t square d t. A से ए गया, टी से एक टी चला गया, तो ये क्या बचा बेटा, क्या बचा minus of one upon t into one upon a square under root से बाहर आके ए बच गया, तो इस कांस्टेंट है तो मैं डायरेक्टली बाहर लिख देता हूं under root one upon t minus one upon t square d t. इतना हुआ।
इतना होते ही अब क्या करोगे बेटा, अब इस t को अंदर ले जाओ, t को अंदर ले जाऊंगा तो अंदर मेरे को t स्क्वायर लिखना पड़ेगा, मतलब क्या होगा minus one by a integration of one upon t square by t minus t square by t square. क्या बन गया ये, देखो एकदम सिंप्लीफाई होके क्या आ गया, minus one by a integration one over t minus one आया, minus one by a one over under root t minus one, one over under root t minus one आ गया। अब इसका सिंपल इंटीग्रेशन कर दोगे, डी टी तो है ही, ठीक है, इसका सिंपल इंटीग्रेशन कर देना बेटा, इसका सिंपल इंटीग्रेशन कर देना, आप लोगों का आंसर आ जाएगा, आप लोगों का आंसर आ जाएगा। क्लियर है बोलो? सिंप्लीफिकेशन, ये x को a बाई टी रखते ही बाकी तो सारा फॉलो करते हुए चला गया, x को जैसे ही a बाई टी रखा बाकी पूरा फॉलो करते हुए चला गया। Next one upon x square x to the power four plus one to the power three by four, इसको बड़ा ध्यान से करना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें सिंप्लीफिकेशन का काम भी ज्यादा है। ऊपर नीचे multiply and divide by x to the power minus three, x to the power minus three से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर रहा हूं। मेरा पर्पज ये है कि ये जो नीचे इतना कॉम्प्लिकेटेड है इसको सिंप्लीफाई कर पाऊं। जैसे ही ऊपर नीचे किया तो ये क्या हो गया आपका, ये क्या हो गया बेटा, x to the power minus three upon x to the power minus three into x square into x to the power four plus one to the power three by four, ठीक है, dx। इसको अब आगे सिंप्लीफाई करेंगे, इसको आगे सिंप्लीफाई करूं बेटा, इसको मैं ले आऊं नीचे, नीचे ले आऊंगा तो x का पावर प्लस थ्री हो जाएगा और x का पावर थ्री और x का पावर टू मिलके, x का पावर थ्री और x का पावर मिलके ये तो बन गया x to the power five, x to the power minus three तो u का u है ही। और बेटा इसको पूरे को ऊपर लेके चला जाऊं, पूरे को ऊपर लेके जाऊंगा तो ये क्या बन जाएगा, x to the power four plus one to the power minus three by four d x. इस पूरे को ऊपर लेके चला गया, x to the power minus three को नीचे ले आया, ठीक है। अच्छा अब देखना बेटा, x की पावर माइनस थ्री को मैं क्या लिख सकता हूं, x की power minus three into one ये लिख सकता हूं। इसको क्या लिख सकता हूं, x to the power minus three into four by four, बिल्कुल लिख सकते हैं। इसको क्या लिख सकता हूं, x to the power four to the power minus three by four, x to the power four minus three by four ये लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकते हैं। इसका मतलब यही तो हुआ, x की माइनस थ्री तो मतलब हुआ, ये लिखो यहां पे, यहां पे जब लिखोगे तो one upon x to the power five into x to the power four plus one की पावर माइनस थ्री बाई फोर और नीचे x to the power four की power minus three by four d x.
पावर सेम हो गई दोनों की, पावर सेम होते ही one integration one over x to the power five x to the power four plus one upon x to the power four की power minus three by four d x. ये देखो अब x to the power four plus one upon x to the power four, इसको सिंप्लीफाई करूं तो one over x to the power five one plus one over x to the power four to the power minus three by four d x. इसको टी मान लेना, one over x to the power four को बेटा टी मान लेना, one over x to the power four को टी मान लेना, सिंप्लीफाई हो जाएगा, तुम्हारा आंसर आ जाएगा। तो इसको ध्यान से समझा, इसको फॉलो किया, ये थोड़ा सा ऊपर नीचे मेरे को सेट करने की जरूरत थी, इसमें ऊपर नीचे मेरे को सेट करने की जरूरत थी बेटा इसमें। बोलो क्लियर हुआ? क्लियर हुआ भाई? आगे चलें, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। One over x to the power half plus one over x to the power half plus x to the power one by three. इसमें से बेटा क्या करो, one over x to the power one by three common ले लो। One over x to the power one by three common लिया, ये क्या बना, one over x to the power one by six plus one, ये बन गया भाई। इसको इसको ऐड करोगे तो six LCM two plus one three, ये वन बाई टू ही बन जाएगा। Simple, x to the power minus one, x to the power one by three common लिया तो ये बन गया, x to the power one by three लिया तो ये बन गया। अब तुम्हें पुट करना है बेटा x को t to the power six, x को पुट करना है t to the power six, तो dx हो जाएगा six t to the power five d t, d x हो जाएगा six to the power six t to the power five d t. तो इसमें क्या बनेगा, ये वन ओवर एक्स था बेटा t to the power six, t to the power six into one by three, तो ये बचेगा आपका टी स्क्वायर, टी स्क्वायर बचा, एक्स टू एक्स की जगह टी की पावर सिक्स पुट किया तो ये बन गया टी प्लस वन, और वो क्या बन गया डी एक्स की जगह six to the six t to the power five d t, t square से ये खत्म होकर टी क्यूब बच गया, सिक्स बार t cube by one plus t d t. ये बन गई बेटा improper form, improper rational form. भाई न्यूमरेटर की पावर ज्यादा है, न्यूमरेटर में डिग्री ज्यादा है, डिनोमिनेटर में डिग्री कम है, इम्प्रॉपर फॉर्म बन गई। इम्प्रॉपर फॉर्म बन गई तो आप लगाओगे long division method. Improper form बनते ही मैं लगाऊंगा बेटा long division method. Long division method जब लगाओगे तो लॉन्ग डिवीजन मेथड में क्या करोगे बेटा, टी क्यूब को डिवाइड करोगे, टी क्यूब को डिवाइड करोगे वन प्लस टी से, टी क्यूब को वन प्लस टी से करा तो इसके साथ टी स्क्वायर ले लिया, क्या बन गया ये t cube plus t square minus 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 t square plus t और ले लो, क्या बनेगा टी स्क्वायर प्लस टी।
ऐड किया, खत्म, ये बन गया। तो इसको क्या लिख सकते हो तुम, six time integration of t square plus t plus t upon one plus t और इसका dt। इसका इंटीग्रेशन तुम जानते हो बेटा, लॉन्ग डिवीजन मेथड लगाते हैं, इसका इंटीग्रेशन अब तुम सिंपली एक झटके में कर लोगे और आपका आंसर आ जाएगा। इसका इंटीग्रेशन एक झटके में ही कर लोगे बेटा और आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? बोलो भाई, एकदम परफेक्ट। चलो बढ़िया। नेक्स्ट है बेटा five x upon x plus one up into x square plus nine. इसको क्या करो सिंपली बेटा पार्शियल फ्रैक्शन से इसको लिख लो a upon x plus one plus b x plus c, b x plus c upon x square plus nine. ये करते ही डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाएंगे, आपको ए बी और सी की वैल्यू निकालनी है। ए बी और सी की वैल्यू निकालोगे बेटा, ए बी और सी की वैल्यू निकाल के यहाँ पे पुट कर देना। इतना काम सबको करना है, सारी चीज एकदम खाना बना दिया, परोस दिया, चम्मच तुम्हारे हाथ में पकड़ा दिए, मुंह में बेटा खुद डालना है। ए बी और सी की वैल्यू निकालना, यहाँ पुट करना, सिंप्लीफाई हो जाएगा, इंटीग्रल का आंसर आ जाएगा। क्लियर ये बात? क्लियर हुई ये बात? बोलो क्लियर हुई ये बात? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो। हर दो मिनट में एक क्वेश्चन करना ही है बेटा। Sine x upon sine of x minus a, ये क्वेश्चन है तुम्हारा। Sine x upon sine of x minus a, ये तुम्हारा क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसमें क्या करो बेटा, इसमें क्या करो तुम कि x माइनस ए को अगर मेरे को सिंप्लीफाई करना है तो मैं बेटा x माइनस ए को पुट कर लेता हूं t। x माइनस ए को जब t पुट करूंगा ना बेटा तो dx तुम्हारा dt के बराबर आएगा। बहुत अच्छी बात। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो साइन ऑफ x की जगह क्या आ जाएगा, t plus a, t plus a upon sine t, dx की जगह dt। इतना काम करते ही ये क्या बन गया, sine of a plus b. Sine of a plus b का फॉर्मूला खोलो, क्या बनेगा, sine A cos B plus cos A cos A sine B upon sine t d t. Simple इतना बना बेटा, ठीक है। इसको खोलते ही ये सिंपल बन गया। अब इसको देखो, इसको और फर्दर सिंप्लीफाई करोगे, अलग अलग करोगे, साइन टी से साइन टी जाएगा, cos A plus cos t by sine t, cos t by sine t को क्या लिख लोगे, cot t, cot t sine A dt, ठीक है, ये कांस्टेंट है भाई, कोस ए कांस्टेंट है तुम्हारा, ठीक है, कोस ए कांस्टेंट है, इधर साइन ए कांस्टेंट है, इसका इंटीग्रल डायरेक्ट हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। कोट टी का इंटीग्रल लिखना है और तुम्हारा आंसर आ जाएगा। बोलो सिंपल है, कुछ भी नहीं करा मैंने, इसको कॉम्प्लिकेटेड की बजाय इसको सिंप्लीफाई कर दिया और ऊपर वाले में ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी लगा दी। ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी लगाते ही मेरा सिंप्लीफाई हो गया। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? चलो next, e to the power five log x minus e to the power four log x, e to the power three log x minus e to the power two log x. इसको सिंप्लीफाई करने लगो बेटा, इसको सिंप्लीफाई करने लगोगे, ऊपर से कॉमन ले लो e to the power four log x, e to the power four log x common लिया तो बेटा क्या बचा अंदर, e to the power five log x की जगह फोर log x तो बाहर आ गया, e to the power log x minus one बच गया, अपॉन नीचे से बेटा e to the power two log x common ले लेना, e to the power two log x common लोगे, ये क्या बनेगा e to the power log x minus one, ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, e to the power log x minus one upon e to the power log x minus one ये गायब कर देगा, तो e to the power four log x, e to the power four log x को क्या लिख सकते हो, e to the power log x to the power four ये लिख सकते हो, upon e to the power log x to the power two, भाई टू को अंदर ले गए log की प्रॉपर्टी से, e और log यहां से क्या आ गया x four upon x square माने सिंपल एक्स स्क्वायर। अब इसका इंटीग्रेशन तो तुम कर ही दोगे, केवल तुम्हें एक्स स्क्वायर डी एक्स करना पड़ेगा। एक्स स्क्वायर डी एक्स तो तुम बहुत अच्छे से जानते ही हो, एक्स स्क्वायर डी एक्स तो तुम बेटा बहुत अच्छे से जानते ही हो, ये झट से सोल्व होके आ गया। क्लियर हुआ बेटा? क्लियर हुआ बोल है भाई, बिल्कुल सिंपल, कॉमन लेते ही काम बनते जा रहा है मेरा, ठीक है, कॉमन लेते ही मेरा काम बनते जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ, cos x upon four minus sine square x, cos x upon under root four minus sine square x. अरे तो बहुत ही बढ़िया फॉर्म है, ज्यादा तो मेहनत भी नहीं करवाएगी। साइन एक्स को पुट कर दो बेटा t, d t by d x हो जाएगा तुम्हारा कोस एक्स। ये लगाते ही cos x upon under root four minus t square, d x की जगह बेटा d t upon cos x, d t upon cos x, cos x से कोस एक्स गया, अंडर रूट डी टी अपॉन, देखो क्या फॉर्म बन गई, two square minus t square. इस फॉर्म का इंटीग्रल तुम बहुत अच्छे से जानते हो, इस फॉर्म का इंटीग्रल डायरेक्ट फॉर्मूला पुट करना है तुम्हें, अब डायरेक्ट फॉर्मूला पुट करना है, आपका आंसर दे देगा। क्लियर हुई ये बात? डायरेक्ट फॉर्मूला पुट करना है, आपका आंसर दे देगा। Next, Sine eight x minus cos eight x upon one minus two sine square x cos square x. Complicated सा लग रहा होगा, इसको सिंप्लीफाई करना शुरू करते हैं। ऊपर बेटा इसको ये कह रहा है a eight minus b eight, ये ये कह रहा है, मैं इसको ये बोल सकता हूं ए टू द पावर फोर का square minus b to the power four का स्क्वायर। यहां से क्या बन गया, एक चीज का स्क्वायर माइनस दूसरी चीज का स्क्वायर, मतलब यहां से क्या आएगा a to the power four plus b to the power four into a to the power four minus b to the power four. यही बात यहां पे लगाई तो sine sine to the power four x, ये एक्स था, sine to the power four x plus cos to the power four x into sine to the power four x minus cos to the power four x upon one minus two sine square x cos square x. One को मैं क्या लिख दूं बेटा, sine square x plus cos square x minus two sine square x cos square x, ये लिख सकते हैं। अब बेटा ये फिर से sine square x minus cos, sine की फोर एक्स माइनस कोस की फोर एक्स, इसको फर्दर सिंप्लीफाई अगर करोगे, फर्दर सिंप्लीफाई करोगे तो इसकी जगह इसकी जगह क्या लिख दोगे बोलो, साइन की फोर माइनस कोस की four, sine square x plus cos square x into sine square x minus cos square x. तो वो कर दिया इसको, इसको फर्दर सिंप्लीफाई लिखने लगो, sine to the power four x plus cos to the power four x, sine to the power four को इसको फर्दर सिंप्लीफाई करो बेटा, sine square x minus cos square x into sine square x plus cos square x. Further simplification done. नीचे क्या बन गया बेटा, ये नीचे देखो sine square x plus cos square x minus two sine square x cos square x. तो इसको तुम क्या लिख सकते हो, माइनस टू को अलग अलग लिख लो, upon sine square x plus cos square x minus sine square x cos square x minus sine square x cos square x, ये लिख सकते हैं हम भाई। माइनस टू को मैंने अलग अलग लिख लिया, माइनस टू को मैंने अलग अलग लिख लिया, माइनस टू को अलग अलग जब लिखेंगे, अब देखो sine square x plus cos square x तो वन हो गया, इसको तो भुला दो, ये तो आपका हो गया वन, इसको तो छोड़ दो वन मल्टीप्लाई में। अब इसको आगे कैसे लिखोगे, sine to the power four x plus cos to the power four x into sine square x minus cos square x, sine square x minus cos square x upon बेटा इन दोनों टर्म्स में से, इन दोनों टर्म्स में से बेटा इसमें से और इसमें से साइन स्क्वायर एक्स कॉमन ले लो, Sine square x common लिया तो क्या बचेगा, one minus cos square x. One minus cos square x होता है साइन स्क्वायर एक्स, बहुत बढ़िया, माइनस। अब इसमें से, इसमें से, इसमें से और इसमें से कोस स्क्वायर एक्स कॉमन ले लो, plus cos square x common लिया, बचेगा one minus sine square x. One minus sine square x फिर से होता है कोस स्क्वायर एक्स। क्या बन गया ये, sine to the power four x plus cos to the power four x. Sine to the power four x plus cos to the power four x से sine to the power four x plus cos to the power four x चला गया। क्या बचेगा केवल तुम्हारे पास, sine square x, sine square x minus cos square x बचेगा। Sine square x minus cos square x बचा। Sine square x cos square x को मैं क्या लिख सकता हूं, minus of cos two x. Cos two x होता है cos square x minus sine square x, तो sine square x minus cos square x और माइनस कोस टू एक्स। अब इसका इंटीग्रेशन तुम जान रहे हो, डायरेक्ट आंसर दे देगा, डायरेक्ट आंसर दे देगा। Very good question, very important question, very nice question, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बेटा, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन पे बात थी, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज का यूज करते हुए चलता गया और सिंप्लीफाई होते हुए चला गया। ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज का यूज करते गए और सिंप्लीफाई होते हुए चला गया बेटा। बोलो क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? दस क्वेश्चन हो गए हैं हमारे, एकदम सिंपल सिंपल है, बस सिंप्लीफिकेशन थोड़ा सा ज्यादा है मिसलेनियस में, सिंप्लीफिकेशन थोड़ा सा ज्यादा है मिसलेनियस में बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। One upon cos x plus a into cos x plus b. मैं इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करता हूं, क्या करो, अब इसको सिंप्लीफाई करना चाहते हो बेटा तो मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो sine of A minus B से, sine of A minus B से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, sine of A minus B, ठीक है। क्या बनेगा, cos of x plus a into cos of x plus b. अच्छा बेटा, sine of A minus B को, अब sine of A minus B को कुछ ऐसा लिखो कि ये फॉर्म भी तुम्हारी बने, तो इसको मैं क्या लिखूं, sine of, sine of x plus a, x plus a, आगे क्या लिखूं मैं, अब देखो x प्लस ए तो ला लिया, अब मेरे को x प्लस बी भी चाहिए, तो minus of x plus b ये लिख सकता हूं मैं इसको, बिल्कुल लिख सकते हैं। अपॉन ये तो यू का यू चल ही रहा है, ठीक है, डिनोमिनेटर आपका यू का यू चल रहा है, मैं यहाँ पे एक बार लिख नहीं रहा हूं, डिनोमिनेटर यू का चल। अब ये बन गया sine A minus B, sine of A minus B, इसको ओपन करेंगे तो sine A sine of x plus a into cos B cos of x plus b minus साइन बी तो sine x plus b into cos x plus a, ठीक है जी, अपॉन, अब बेटा इस पूरे के बाहर ये तो मैं डायरेक्ट ही लिख देता हूं, sine of a minus b, ये तो कांस्टेंट का कांस्टेंट ही चल रहा है, इसको तो one upon sine of a minus b तो लिख ही लेते हैं। इंटीग्रेशन चल रहा है और दोनों में अलग अलग लिख दूं, cos of x plus a cos of x plus b upon इसके भी लिख दूं cos of x plus a और cos of x plus b। ये होते ही देखो, ये होते ही तुम्हारा काम बनने लगेगा। कोस एक्स प्लस ए से कोस एक्स प्लस ए चला जाएगा, कोस एक्स प्लस बी से कोस एक्स प्लस बी चला जाएगा। ये क्या बनेगा बेटा, sine upon cos, sine upon cos होता है मेरा टेंजेंट, तो one upon sine of a minus b tangent x plus a minus tangent x plus b d x. Direct tan का integration minus log cos x लगा देना और तुम्हारा आंसर आ जाएगा। छोटे से सिंप्लीफिकेशन से जैसे ही मैंने साइन ए माइनस बी से मल्टीप्लाई डिवाइड किया, मेरा क्वेश्चन फॉलो करते हुए चला गया, मेरा क्वेश्चन एकदम परफेक्टली फॉलो करते हुए चला गया। क्लियर है? आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, चलो आगे देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है x cube upon under root one minus x to the power eight d x, इसका इंटीग्रेशन करना है। अब इसको देखते ही देखते ही मेरे मन में क्या ख्याल आ रहा है बेटा, मैं x to the power eight को लिख दूं x cube upon under root one minus x to the power four का स्क्वायर डी एक्स, और यहां से बेटा जैसे ही x की फोर को t पुट करोगे तो यहां से क्या आ जाएगा four x cube d x बराबर डी टी। ठीक है, ये आपका सिंपल, ये पुट करते ही आपका आंसर दे देगा। क्या बन जाएगा ये x cube upon under root one minus t square d t by one by four को बाहर लिख दो एक्स क्यूब, ये कैंसिल, ये आपकी डायरेक्ट फॉर्म बन गई, ये आपकी डायरेक्ट फॉर्म बन गई। और तुम जानते हो इसका इंटीग्रेशन, इसका इंटीग्रेशन तुम जानते हो, आपका आंसर आ जाएगा। बोलो एकदम देखते ही मेरे को सब्स्टिट्यूशन पता चला, सब्स्टिट्यूशन पता चलते ही मेरा आंसर ही आ गया। E to the power x upon one plus e to the power x into two plus e to the power x. बेटा इसमें सिंपली क्या करो, e to the power x को t पुट कर लो, e to the power x को t पुट करते ही dt by d x बन गया मेरा e to the power x। बहुत बढ़िया, तो e to the power x यूं का यूं upon one plus t into two plus t into d t by e to the power x, ये गया और ये बन गए सिंपल आपकी one plus t into two plus t d t. इस फॉर्म को तुम जानते ही हो, a upon one plus t plus b upon, इसको सिंपल लिख लेना, a upon one plus t plus b upon two plus t.
ठीक है, ए बी की वैल्यू आ जाएगी और तुम्हारा सीधे सोल्व हो जाएगा लॉग की फॉर्म में। ए बी की वैल्यू आते ही सीधे आपका लॉग की फॉर्म में सोल्व हो जाएगा बेटा। ए बी की वैल्यू आते ही सीधे आपका लॉग की फॉर्म में सोल्व हो जाएगा। क्लियर हुआ? बोलो एकदम एकदम क्लियर हुआ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। One upon x square plus one into x square plus four. तो बेटा इसमें सिंपली इसको क्या करना है, a x plus b upon x square plus one plus c x plus d upon x square plus four. यहां से बेटा ए बी सी डी की वैल्यू निकालना और पुट करते ही आपका डायरेक्ट इंटीग्रल बन जाएगा। पुट करते ही डायरेक्ट इंटीग्रल बनेगा और वहां से आपका आंसर आ जाएगा। ये इतने इतने काम मैं तुम्हें करने को दे रहा हूं, ये इतने काम बेटा तुम्हें करने को दे रहा हूं और करने हैं ये आज ही जाके करने हैं, आज ही इनको सोल्व करना है। पेपर तक पेंडेंसी नहीं रखनी, हर एक क्वेश्चन कलम के नीचे से तुम्हारा पार हो जाना चाहिए, तभी कॉन्फिडेंस आएगा एकदम कि हाँ सारे के सारे इंटीग्रल के क्वेश्चन कर लिए हैं। इतने दिनों से तुम्हें इंटीग्रल पढ़ा रहा हूं, अब तक तो तुम्हें पता चल गया होगा कैसे प्रैक्टिस लगातार करनी है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। Cos to the power three x e to the power log sine x. अब देखो बेटा सिंपल ये तुम्हारा है, इसको क्या लिख सकता हूं मैं, cos to the power three x e to the power log है खत्म होके केवल साइन एक्स बच गया dx। अब यहां से कोई भी तुम्हें सिंपल पता चल रहा है करना क्या है, तुम्हें cos x को टी पुट करना है। cos x को जैसे टी पुट किया dt by minus sine x हो गया मेरा dx। ये आते ही क्या बचा, माइनस साइन को बाहर ले आए, t cube sine x d t by sine x, minus sine बाहर लिख दिया क्योंकि मैंने साइन एक्स से साइन एक्स गया, इसका इंटीग्रेशन तुम जान रहे हो। सिंपल। इस प्रकार के क्वेश्चन में तो एक झटके में सब्स्टिट्यूशन आंसर दे देता है बेटा, इस प्रकार के क्वेश्चन में तो एक झटके में सब्स्टिट्यूशन आंसर दे देता है। आगे देखो, e to the power three log x, x to the power four plus one to the power minus one. इसका मतलब क्या हुआ, e to the power three log x upon x to the power four plus one, इसका होल का पावर माइनस वन का मतलब वही अपॉन में आ गया। अब इसका मतलब क्या हुआ, e to the power log of x की क्यूब, लॉग की प्रॉपर्टी लगा रहा हूं सिंपल बेटा मैं, थ्री को x की पावर में लेके चला गया upon x to the power four plus one. यहां से क्या बन गया, x to the power cube upon x to the power four plus one बन गया तुम्हारा। अब क्या करना है इसमें, इसमें x to the power four plus one को टी पुट कर देना, x to the power four plus one को टी पुट करोगे तुम्हारा फाइनल आंसर आ जाएगा सीधे ही एक झटके में। ये बनेगा फोर एक्स क्यूब बराबर d t upon d x. यहां से क्या बन जाएगा, x cube upon t d t upon four x cube. X cube से एक्स क्यूब गया, वन अपॉन टी का इंटीग्रेशन तुम जान ही रहे हो, ठीक है, वन अपॉन टी का इंटीग्रेशन तुम जान रहे हो, आपका फाइनल आंसर दे देगा।
सिंपल, एकदम झटके से फॉलो कर रहा है, बोलो। Next question, this is a good question, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आपको बोला इसका इंटीग्रेशन करना है, ठीक है, इसका इंटीग्रेशन करना है तो आई तुम्हें दिया है integration of f dash a x plus b into f of a x plus b इस पूरे की power n. F a x plus b की पावर एन नहीं है बेटा, f of a x plus b की पावर एन है, ठीक है, ये तुम्हें दिया। अब तुम क्या करो ना सिंपली, अब तुम सिंपली क्या करो, integration of, integration of a x plus b को, integration of a x plus b को मैं पुट कर दूं बेटा t, integration of a x plus b को टी पुट करते ही तुम्हारा क्या आएगा, यहां से तुम्हारा d t by d x क्या आएगा, डी टी तुम्हारा आ जाएगा, d t by d x करोगे तो क्या आएगा, ए टाइम्स इंटीग्रे, इसका डिफरेंशिएशन करना है मेरे को, एफ डैश इंटीग्रे डिफरेंशिएशन करना है f dash of a x plus b, a times f dash of a x plus b, ये आ गया। इसको यहाँ पे पुट करना, इसको यहाँ पे पुट करना तुम्हारा, जब पुट करोगे तो क्या बन जाएगा, f dash of a x plus b, f dash of a x plus b into f of, ये आपने इसको तो तुमने सीधा पुट कर लिया टी, ये टी पुट किया था बेटा आपने टी, तो t to the power n, और यहां से क्या आ जाएगा d t upon a times f dash a x plus b, f dash a x plus b से f dash a x plus b चला जाएगा, वन अपॉन ए बाहर, वन अपॉन ए बाहर, t to the power n plus one upon n plus one. समझ गए, समझ गए ना बेटा, क्लियर हुआ, क्लियर हुआ? बोलो। F of a x plus b को आपने टी पुट किया था तो ये सिंपल आपका बन गया था, ये मैंने इंटीग्रेशन लिख दिया था, f of a x plus b को टी पुट किया था मैंने, इसको टी पुट करते ही मेरा ये कैंसिल हो गया था, सिंपल है। बोलो क्लियर? चलो नेक्स्ट पर आओ। वन अपॉन साइन की cube x into sine x plus alpha, इसमें बेटा क्या करो, इसमें मैं क्या करूं कि इसको simply one upon one upon under root sine cube x sine of a plus b, इसको सोल्व कर लेता हूं, sine x cos alpha plus cos x sine alpha, simple ये बना। अब बनते ही इसको अंदर मल्टीप्लाई करो साइन, इसको one upon under root sine to the power four x cos alpha plus sine cube x cos x sine alpha.
Sine to the power four x cos alpha plus sine to the power cube x cos x sine alpha, ये बन गया। अब तुम क्या करो बेटा, सिंपली अब तुम क्या करो, इस सारे में से एक कॉमन निकालने की कोशिश करो। तो जैसे ही कॉमन निकालने की कोशिश करोगे, sine to the power four x को अगर मैं कॉमन लेने की कोशिश करूं, क्या आएगा, one upon under root sine to the power four x क्या बनेगा, कोस अल्फा प्लस ये क्या बन जाएगा बेटा, वन अपॉन में आ जाएगा, तो cos x upon sine x sine alpha, ये बन जाएगा। अब देखो cos x upon sine x तुम जानते हो, cos x upon sine x तुम्हें क्या दे देगा बेटा, कोट एक्स दे देगा। Cos x upon sine x क्या दे देगा, कोट एक्स दे देगा। तो यहां से क्या आएगा, वन अपॉन ये sine to the power four x इससे बाहर आके one upon sine square x under root cos alpha cos alpha plus cot x sine alpha. One upon sine square x बन जाएगा cosecant square x, cosecant square x upon under root cos alpha plus cot x sine alpha. ठीक है, ये बन जाएगा बेटा तुम्हारा। ये बनते ही तुम क्या करना कि cos alpha plus cot x sine alpha को टी पुट कर लेना, इसको टी पुट करना, cos alpha plus cot x sine alpha को पुट कर लेना टी, इसका डी टी करोगे कोट का ये कोसी माइनस कोसिकेंट आएगा, उससे वो कैंसिल हो जाएगा और तुम्हारा सोल्व हो जाएगा। इसको टी पुट करते ही तुम्हारा ये सोल्व हो जाएगा। ठीक है, इसको टी पुट करते ही ये तुम्हारा सोल्व हो जाएगा, इसको टी पुट करते ही बेटा ये तुम्हारा सोल्व हो जाएगा। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आओ। 19 क्वेश्चन देखो, sine inverse root x, sine inverse root x minus cos inverse root x upon sine inverse x plus cos inverse root x. मैं जानता हूं बेटा sine inverse root x plus cos inverse root x ये होता है बेटा पाई बाई टू, ये होता है पाई बाई टू, ये मैं जानता हूं। ठीक है, sine inverse root x plus cos inverse root x ये होता है पाई बाई टू। तो यहां से क्या बना मेरा, sine inverse root x minus cos inverse root x upon ये बन गया बेटा pi by two, pi by two, मतलब इसको मैं लिख दूं two by pi sine inverse root x minus cos inverse root x, ये बन गया। अब बेटा देखो sine inverse x plus cos in sine inverse root x plus cos inverse root x ये होता है पाई बाई टू। तो यहां से तुम क्या करो कि साइन इनवर्स रूट एक्स की जगह, साइन इनवर्स रूट एक्स की जगह pi by two minus cos inverse root x रख दो, तो क्या आएगा two by pi sine inverse root x की जगह रखो Pi by two minus cos inverse root x, और एक और minus cos inverse root x है ही, तो ये क्या बन जाएगा two cos inverse root x. अब इसका इंटीग्रेशन तुम्हें करना है, तो क्या करोगे, two by pi integration of pi by two d x minus integration of बेटा टू को बाहर लिख लेना cos inverse root x d x. Cos inverse root x d x का करोगे तो रूट एक्स को अब टी पुट कर लेना, रूट एक्स को बेटा टी पुट कर लेना। रूट एक्स को जैसे ही टी पुट करोगे तुम्हारा सिंप्लीफाई हो जाएगा और आंसर आ जाएगा। रूट एक्स को जैसे ही सिंप्लीफाई कर, क्या से क्या आएगा, d t by d x आ जाएगा one by two root x, मतलब आ गया one by two t, one by two t आ गया। इसको केवल इसको सिंप्लीफाई करने लगूं मैं तो कोस इनवर्स रूट एक्स की जगह टी, ठीक है, डी एक्स की जगह बेटा डी एक्स की जगह क्या रखोगे, two t d t, two t d t, ठीक है, और ये टू भी बाहर ले आओ तो ये बन जाएगा माइनस का फोर बन जाएगा, ये टू यहां से चला जाएगा, और ये t cos t, t cos inverse t, इसको कर देना बाय पार्ट्स, इसको कर देना बेटा बाय पार्ट्स, टी को ले लेना फर्स्ट फंक्शन, टी को ले लेना फर्स्ट फंक्शन और बाय पार्ट्स लगा देना, टी को ले लेना फर्स्ट फंक्शन और बाय पार्ट्स लगा देना, तुम्हारा सोल्व होके आंसर आ जाएगा। टी को ले लेना फर्स्ट फंक्शन, बाय पार्ट्स लगा देना, तुम्हारा सोल्व होके आंसर आ जाएगा। क्लियर हुआ? बोलो क्लियर हुआ? One minus under root x upon one plus under root x पूरे का अंडर रूट। इसमें बेटा बड़े ध्यान से, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा क्वेश्चन है, लेंदी भी होने वाला है, कॉम्प्लिकेटेड सा क्वेश्चन है, लेंदी भी होने वाला है। सबसे पहले x को रखो बेटा secant cos square theta, x को रखो cos square theta, dx by d theta तुम्हारा आएगा टू कोस थीटा, फिर कोस थीटा का करोगे तो माइनस साइन थीटा ये आ जाएगा। इसमें रखना शुरू करो, under root one minus root में कोस स्क्वायर थीटा तो कोस थीटा बन जाएगा upon one plus cos theta बेटा, और dx की जगह क्या आएगा बेटा, minus two cos theta sine theta d theta, ये बन जाएगा तुम्हारा, बोलो ये बन जाएगा। अब one minus cos theta, one minus cos theta होता है two sine square theta by two, तो इसको इसको सिंप्लीफाई करूं तो क्या आएगा, ऊपर बन जाएगा two, one minus cos theta बनेगा two sine square theta by two, one plus cos theta बनेगा two cos square theta by two, two से टू, और ये बन जाएगा tan square theta by two, और अंडर रूट है ही, तो ये सिंपली बन गया बेटा तुम्हारा tan theta by two, tan theta by two बना।
Tan theta by two बना, माइनस बाहर लिख लो, ये आ रहा है two cos theta sine theta d theta, two sine theta cos theta, two sine theta cos theta को लिख लो यहाँ पे two sine theta cos theta d theta. अब केवल साइन थीटा, साइन थीटा को क्या लिख सकते हैं बेटा, two sine theta by two cos theta by two, ये लिख सकते हैं, इसको ये लिख सकते हैं। तो ये लिखने लगोगे तो इस टू को तो बाहर ले आओ, minus two tangent theta by two, sine theta की जगह फिर से two sine theta by two cos theta by two cos theta d theta, ये बन गया बेटा। देखो ये बन गया। अब ये बन गया, इस टू को भी मैं बाहर ले आऊं, इस टू को मैं जैसे ही बाहर लाया बेटा तो ये क्या बन गया, ये बन गया माइनस फोर, बाहर बाहर बन गया minus four, minus four tan theta by two sine theta by two cos theta by two into cos theta d theta, ठीक है। अच्छा, अब इस टेंजेंट थीटा को फिर से अगर मैं लिख लूं minus four tangent theta by two को लिख लेता हूं sine theta by cos theta by two, और बाय कोस थीटा से ये वाला कैंसिल हो जाएगा, cos theta by two sine theta by two cos theta by two cos theta d theta, cos theta by two से cos theta by two cancel, ये बन गया sine square theta by two, sine square theta by two minus four sine square theta by two cos theta d theta, ये बना। इतना बनने के बाद कोस थीटा को क्या लिख लेना, two cos square theta by two minus one, ठीक है। तो यहां से क्या बन जाएगा, minus four sine square theta by two, और कोस थीटा को लिख लेना two cos square theta by two minus one, फिर से कोस थीटा की आइडेंटिटी लगा दी बेटा, two cos square theta by two minus one बन जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई कर देना, इसको सिंप्लीफाई कर देना तुम, ठीक है, और फिर तुम्हारा डायरेक्ट इंटीग्रल की फॉर्म में आ जाएगा। इसको जैसे ही सिंप्लीफाई करोगे, इसमें ध्यान से देख लो बेटा, x को कोस स्क्वायर थीटा पुट करे बिना ये क्वेश्चन तुम्हारा सोल्व नहीं होगा। x को cos square theta by two put करे बिना ये क्वेश्चन तुम्हारा बिल्कुल सोल्व नहीं होगा। बोलो यहां से कर लोगे? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आए, यहां से कर लोगे तो चलिए, two plus sine two x upon one plus cos two x into e to the power x. बेटा मैं टेम्प्टेड हूं e to the power x into something something लाने के लिए, तो e to the power x को लिख लिया, टू कॉमन लिया मैंने ऊपर से, तो अच्छा तुम बोलोगे सर कॉमन कैसे ले लिया, मैं two plus sine two x को ये लिख ला, लिख रहा हूं बेटा, two plus two sine x cos x. अब इसमें से टू कॉमन लूंगा तो ये बनेगा one plus sine x cos x upon one plus cos two x. बेटा one plus cos two x क्या हो जाएगा, two cos square x d x. Two से टू जाएगा, टू से टू जाएगा, ये क्या आएगा, e to the power x secant square x plus एक कोस से एक कोस जाएगा टेन एक्स डी एक्स। क्या बन गया, e to the power x tangent x plus secant square x. यही तो फॉर्म हम चाहते थे बेटा। ये बन गया तुम्हारा एफ ऑफ एक्स, ये बन गया एफ डैश एक्स। तो इसका डायरेक्ट होता है e to the power x f x, f x माने tan x plus c. Answer simple. ये देखते ही मेरे को पता चल जाता है मेरे को किस फॉर्म में आंसर लेके आना है। ये देखते ही मैं जान जाता हूं किस प्रकार से मेरे को आंसर लेके आना है। Next, x square plus x plus one upon x plus one का whole square into x plus two. तो इस क्वेश्चन में क्या करोगे बेटा, इस क्वेश्चन में क्या करोगे, इसको लिख लोगे a upon x plus one plus b upon x plus one का whole square plus c upon x plus two. ये लिख लेंगे पार्शियल फ्रैक्शन से, पार्शियल फ्रैक्शन मेथड का यूज करके। अब बेटा ए बी सी की वैल्यू निकाल लेना, ए बी सी की वैल्यू निकाल लेना, ए बी सी की वैल्यू निकाल लेना, आपका आंसर दे देगा। बोलो देगा कि नहीं? एकदम सिंपल। इस प्रकार के क्वेश्चन को देखते ही मैं सीधा पार्शियल फ्रैक्शन लगाने लग जाता हूं। और ये इंप्रॉपर नहीं है, स्क्वायर इंटू ये लीनियर तो क्यूब आ रहा है नीचे, तो नीचे वाला बड़ा ही है, ये इंप्रॉपर नहीं है बेटा, ठीक है, ये इंप्रॉपर नहीं है। Tan inverse one minus x upon one plus x, इसमें बेटा कुछ नहीं करना, एक्स को पुट कर दो cos theta, tan inverse under root one minus cos theta upon one plus cos theta, ठीक है। एक्स को तुमने पुट कर दिया बेटा कोस थीटा, एक्स को कोस थीटा पुट किया तो dx by d theta तुम्हारा क्या हो जाएगा, minus sine theta. Dx by d theta क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा। तो डी थीटा की जगह क्या आएगा, dx की जगह क्या आएगा, minus sine theta d theta. Minus को बाहर, tangent inverse under root one minus cos theta होता है two sine square theta by two, one plus cos theta two cos square theta by two, ठीक है, इंटू माइनस माइनस तो बाहर ले गए थे, sine theta d theta. Two से टू गया, tan square theta by two, तो टेन थीटा बाई टू और टेन इनवर्स ओके, ये सिंपल बच गया theta by two sine theta d theta. अरे वाह, minus one by two theta sine theta d theta.
बाय पार्ट्स लगाना है बेटा, बाय पार्ट्स लगाना है इसमें, ठीक है। थीटा को पहला फंक्शन मान लेना और बाय पार्ट्स लगा देना, आपका आंसर दे देगा। थीटा को फर्स्ट फंक्शन ले लेना और बाय पार्ट्स लगा देना, आपका आंसर दे देगा। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। Under root x square plus one log of x square plus one minus two log x upon x to the power four. Log की प्रॉपर्टी लगा के इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं बेटा, ठीक है। Under root x square plus one into log of x square plus one minus log of, इसको मैं क्या लिख लूं, x square upon x to the power four, ये लिख सकते हैं। ये लिखने लगेंगे, यहां से क्या आएगा बेटा, यहां से क्या आएगा, ये simply under root x square plus one upon x to the power four log of a minus log of b, तो log of a by b x square plus one by x square, क्या बन गया ये, under root x square plus one by x to the power four into log of one plus one by x square. Log of one plus one by x square, one plus one by x square को पुट कर लो t, one plus one by x square को पुट कर लेना टी बेटा। One plus one by x square को जैसे ही टी पुट करोगे बेटा, ठीक है, ये आपका आंसर देने लगेगा। इसको भी तुम फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हो, इसको भी चाहो तो फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हो। फर्दर सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करोगे, इंटीग्रेशन ऑफ, इसको मैं लिख लेता हूं वन अपॉन एक्स क्यूब और अंडर रूट में x square plus one upon x square और log of one plus one by x square, ठीक है। तो यहां से भी one upon one plus x square बन जाएगा। तो ये टी, ये टी और ये इसका इंटी डी टी करोगे तो मैं आंसर दे देगा, ठीक है। तो ये थे शुरू के 24 क्वेश्चन आपके, ये थे शुरू के 24 क्वेश्चन बेटा आपके। एकदम थोड़े सी कैलकुलेशन जरूर थी पर सिंपल सिंपल थे। तो ऐसे ही लगातार हमारे साथ जुड़े रहने के लिए adda247 के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। All the best for your preparation. जय हिंद, जय भारत। लाइक, शेयर और कमेंट कर सकते हैं अगर आपको इस वीडियो में हेल्प कर रही होगी। थैंक यू बेटा।